लोकसभा चुनाव के क्लस्टर प्रमुख व उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री नन्द गोपाल गुप्ता नंदी sultanpur में भाजपा कार्यालय पर गांव चलो अभियान की कार्यशाला में पार्टी पदाधिकारियों के साथ शामिल हुए। पत्रकारों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि हमने मेरिट के आधार पर राजधानी लखनऊ में युवा बेरोजगारों को नौकरी दी है। उन्होंने आगे कहा कि सपा सरकार का कभी एजेंडा नहीं रहा कि अच्छी सड़कें हों, उनका कभी एजेंडा नहीं रहा कि इंडस्ट्री आए, उनका कभी एजेंडा नहीं रहा है कि अच्छे अस्पताल हों, उनका एजेंडा रहा है कि खुद का परिवार, चाचा का लड़का, बुआ का लड़का और इससे अगर निकल पाए तो जाति तक सीमित रह गए।
इंडस्ट्री की बात करें तो मैंने कहा कि 2017 से 2022 में आदरणीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में, माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश उत्तम बना है, सर्वोत्तम बन रहा है, सर्वोत्तम प्रदेश बनने की ओर अग्रसर है। अभी जब हम लोगों ने ग्लोबल इन्वेस्टर समिट करी थी, दुनिया के 17 देशों में, दुनिया की 21 मेजर सिटी में और देश के 10 बड़े महानगरों में उत्तर प्रदेश के 75 के 75 जिले में हम लोगों ने रोड शो किए। उसका नतीजा रहा कि तैंतीस लाख पचास हजार करोड़ रुपए फरवरी में, फरवरी तेईस में तैंतीस लाख पचास हजार करोड़ के हमें एमओयू प्राप्त हुए। उसके बाद बिना प्रयास के जो माहौल बना है, साढ़े छह लाख करोड़ और आ गया, अब चालीस लाख करोड़ बढ़ करके हो गया है। तो निश्चित रूप से ये दिखाता है कि हमने इन्वेस्टर का भरोसा और विश्वास जीता है।